हेलो फ्रेंड्स, ये Email Marketing सीरीज़ का पार्ट फोर है, जिसमें कि हम पढ़ेंगे email marketing pros and cons. Email marketing का क्या हमके उसके बेनिफिट्स हैं और क्या हमको लॉसेस हैं, हम उसके बारे में यहाँ पर इस वीडियो में समझेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रॉन्स की, उसके हम प्रॉन्स क्या है। सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या है, पहला point, it's an affordable way to engage your target audience. मतलब कि ये सबसे सिंपल तरीका है, या इसको हम ऐसा बोल सकते हैं कि एक एक आसान तरीका है जिससे कि आप अपने टारगेट ऑडियंस को इंगेज कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट या सर्विस के, के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है reach millions of people quickly and build customer relationship. आप कम से कम समय में मिलियंस ऑफ पीपल के पास आपका जो भी मेल है वो पहुँच जाता है। इससे होता ये है कि आपका जो कस्टमर है उसका और आपका रिलेशनशिप एक अच्छा बिल्ड होता है। नेक्स्ट पॉइंट है you can easily track your efforts. आप अपने जो मेहनत है आप उसको इजीली ट्रैक कर सकते हैं कि आपके पास मतलब आपका जो मेल है वो किन लोगों के पास गया है और क्या वहाँ पर क्या रिएक्शन हो रहा है। मैं आपको आने वाले वीडियो में मैं आपको कुछ टूल्स ऐसे बताऊँगा जिससे कि आप अपने ईमेल्स जो भेजते हैं उसको ट्रैक कर सकते हैं कि कितने लोगों के पास आपका ईमेल पहुँचा है, कितने लोगों के पास नहीं पहुँचा है। नहीं पहुँचा इन द सेंस वो मेल कहीं उनके स्पैम में तो नहीं चला गया, ये वाला चीज़, ठीक है। हम आने वाली वीडियो में जो नंबर ऑफ टूल्स हैं हम उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। Data and analysis are easy to capture and track. जो भी आप ईमेल भेजते हैं किसी कस्टमर को भेजते हैं अपने प्रोडक्ट या सर्विस से रिलेटेड, राइट। अब होता क्या है उससे, अगर आप अपने कस्टमर को भेजे हैं तो जो भी आप मेल भेजे हैं, राइट, आपका चाहे सर्विस हो चाहे आपका प्रोडक्ट हो, जो भी हो, तो कितने लोगों ने ओपन किया है, उसका क्या रिस्पॉन्सेस हैं, है ना, वो आप उसे ईजिली ट्रैक कर सकते हैं और ईजिली डाटा आप स्टोर कर सकते हैं। जो भी आपका सर्विस या प्रोडक्ट है वो कितने लोगों ने बाय किया है, कितने लोगों ने उसको सिर्फ देख के आउट हुआ है, उस चीज़ के बारे में आप ट्रैक कर सकते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट है, it can bring customer to your website. अगर आपने किसी कस्टमर को मेल भेजा, आपका चाहे सर्विस हो या प्रोडक्ट हो, कुछ भी हो सकता है, अगर आपने अपने टारगेट कस्टमर को ईमेल भेजा है और आप चाहते हैं कि वो ईमेल को पढ़े और उसमें कोई ऐसा बटन है जो कि आपके जो ई कॉमर्स साइट है या कोई ऐसा फनल वाला साइट है, इसमें इसको हम सेल्स फनल बोलते हैं, ओके, अगर उसमें आपको ट्रैक करना है, आप मतलब उसको वहाँ पर मतलब भेजना चाहते हैं, तो आपका जो कस्टमर है वो मेल में के बटन में क्लिक करेगा और आपकी जो टारगेट वेबसाइट है वहाँ पर वो पहुँच जाएगा। ये एक ईजी तरीका है जो कि बिना ऐड के आप अपने कस्टमर को अपने वेबसाइट पे ट्रैक कर सकते हैं, इंगेज कर सकते हैं, ट्रैफिक ला सकते हैं, राइट। अगर आप सेल्स फनल के बारे में जानना चाहते हैं कि सेल्स फनल कैसे काम करता है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा, मैं उससे रिलेटेड भी एक वीडियो बना दूंगा। चलते हैं नेक्स्ट मूव में। नेक्स्ट मूव है हमारा कॉन साइड। इसके क्या लॉसेस हैं? सबसे पहला लॉस है यहाँ पर कि your email could get marked as spam. देखिए अभी के जो तरीका है, है ना, अभी जो गूगल का जीमेल हो गया, आउटलुक का हो गया, है ना, या याहू मेल हो गया, या रेडिफ हो गया, नंबर्स ऑफ जो ईमेल्स हैं, और मतलब जो ईमेल वाली कंपनीज हैं, तो आप अगर उनको ईमेल भेजते हैं, है ना, कोई भी ईमेल आप भेज सकते हैं, मतलब अपने टारगेट ऑडियंस में कोई भी आप भेज सकते हैं, चाहे जीमेल में भेजें या आउटलुक में भेजें, कोई भी हो सकता है। उसमें एक चीज़ है, मतलब एआई से रिलेटेड एक चीज़ है कि अगर आपके जो मेल आपने भेजा है उसमें कुछ ऐसे टैग्स हैं जो कि एक वायरस की तरह या कोई स्पैम जैसा कुछ हो, तो वो आपके ईमेल को, अगर आपका ईमेल कितना भी अच्छा हो, आपके उस ईमेल को वो स्पैम में डालता है। और स्पैम में डालने से ये होता है कि आप अपने टारगेट कस्टमर को या अपने यूज़र को आपने जो मेल भेजा है, ये समझ के कि वो उसने रीड किया होगा, वो ऐसा नहीं होता। अगर वो एक बार स्पैम में चला गया, अब आपका यूज़र उसको स्पैम में कब ओपन करेगा, कब देखेगा, ये कोई गारंटी नहीं है, है ना। तो जब आप अपने मेल भेजते हैं तो ये इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए। कोई ऐसा उसमें टाइटल या ऐसा कोई बॉडी या कोई ऐसा कुछ टैग मत डालिए जो स्पैम से रिलेटेड हो। चलते हैं नेक्स्ट मूव में। You may not be reaching the right audience. ये सबसे हमारा सबसे बड़ा लॉस पॉइंट ये है कि इसमें पहली चीज़ तो ये होता है कि आपके पास जो कस्टमर आता है, यूज़र आता है, नंबर ऑफ मतलब मिलियंस ऑफ आता है, जो हम प्रॉन्स अपने हम प्रॉन्स पार्ट में देखे थे, बेनिफिट पार्ट में देखे थे, राइट। आपके मिलियंस ऑफ यूजर्स आ गए, लेकिन रियल में आपके मिलियंस ऑफ यूजर आपका प्रोडक्ट या सर्विस लेना चाहते हैं? थोड़ा क्वेश्चन है, है ना। आपने तो मिलियंस ऑफ लोगों को भेज दिया ना, लेकिन एक्चुअली में लेना चाहते हैं क्या? नहीं, उसमें से थाउजेंड या हंड्रेड लोग भी लेना चाहें इन केस, तो आप हंड्रेड लोगों को नहीं भेजे, आपने मिलियंस लोगों को मेल भेजे हैं। तो इससे ये है कि एक लॉसेस ये है कि आपका जो मेल है वो टारगेट ऑडियंस के पास नहीं पहुंचता जो आप चाहते हैं, इसको रियल में आपकी सर्विस या आपके प्रोडक्ट की ज़रूरत है, उनके पास वो चीज़ नहीं पहुंचती है, राइट। ये एक थोड़ा सा लॉस है। Next point, your creativity may be limited. अभी देखिए, अगर आपका वेबसाइट है, है ना, वेबसाइट में आप अगर आपका कस्टम अगर आपने वेबसाइट बनाई है तो आप उसमें अपने हिसाब से कैसे भी उसको मतलब मॉडिफाइड कर सकते हैं। लेकिन मेल के केस में ऐसा नहीं आता। मेल के केस में अगर आप कोई आ, कोई ऐसा टूल यूज़ कर रहे हैं, जैसे क्लिक फनल हो गया, है ना, जो हम आगे बात करेंगे, उन सब चीज़ों में एक लिमिटेड टेम्पलेट्स रहते हैं, है ना, रेडीमेड टेम्पलेट रहते हैं। आपके पास वो रेडीमेड टेम्पलेट है, आप सिर्फ उतना ही यूज़ सकते हैं, आप उसके एक्स्ट्रा नहीं बढ़ सकते हैं। हाँ, अगर आपने कस्टम ईमेल टेम्पलेट बनाए हैं तो बात अलग है, उसमें आप अपने हिसाब से इतना भी चाहे उसमें क्रिएटिविटी कर सकते हैं। लेकिन आप ऐसा भी नहीं है कि एकदम आप 15-20 पेज का बना रहे हैं, आप ये भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि उतना कोई यूज़र पढ़ेगा ही नहीं, आपको एक पेज का ही बनाना पड़ेगा, लेकिन बुलेट पॉइंट के हिसाब से बनाना पड़ेगा। तो यहाँ कुछ लिमिटेड है यहाँ पर, है ना। अगर आप अपने, हाँ, अगर आप मेल के थ्रू अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक ला रहे हैं, प्रोडक्ट उसको ट्रांसफ़र कर रहे हैं और आपका वो जो यूज़र है वो आपके वेबसाइट में आकर आपके प्रोडक्ट या सर्विस की पूरी इंफॉर्मेशन ले रहा है तो बात अलग होती है, लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। आपको जो ईमेल आप भेजते हैं वो एक लिमिट केस में होता है, ठीक है। Next point, it requires consistency and constant update. देखिए ये जो पॉइंट है इसमें आपने डेली के आपने देखा होगा कि आपको नंबर ऑफ ईमेल्स आते हैं, है ना। अब ईमेल्स कैसे हो सकते हैं, लेट सपोज आपने कोई ई बुक या आपने कुछ ऐसा दिया होगा ईमेल जिसमें आपने उसमें फ्री में कुछ डाउनलोड किया होगा और आपने उनको ईमेल दिया होगा, तो आप देखेंगे कि आपको पर डे या मतलब एक दिन गैप करके आपको एक ईमेल आते रहते हैं, ज़बरदस्ती आपको ईमेल आएंगे, राइट। तो उसमें होता क्या है, आपने ईमेल तो दिया, वो आपने उसको ईमेल दिया, वो आपका परमिशन था वहाँ पर कि आप मेरे ईमेल लो और मुझे ये चीज़ फ्री में दो। तो गलती आपकी है यहाँ पर एक्चुअली, आपने उनको भेजा था ईमेल, आपने वो बुक लिया, अब वो आपको भेज रहे हैं, मतलब अब उनका ये है कि हमने आपको फ्री में दिया ना वो जो बुक किया जो आपने उसको प्रॉपर पढ़ा, अब हम हमको चाहते हैं कि आपको अगर ज़्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए उस रिलेटेड सर्विस या वो जो प्रोडक्ट है, ओके, तो आपको हमारे पेड वाले पार्ट में, चाहे वो ई बुक हो, चाहे वीडियो हो, चाहे पॉडकास्ट हो, कुछ भी हो सकता है, व्हाटएवर, आपको लेना पड़ेगा। अगर आप नहीं लोगे कोई इशू नहीं, वो आपको भेजते जाएंगे। आप अगर लो भी लोगे तभी वो आपको भेजेंगे, हमने कुछ नया लॉन्च किया, आप इसको एक बार रिव्यू करिए, है ना। तो ये आपको कंसिडर अपडेट करते रहना पड़ेगा और आपको जो भी आग, आए, जो भी टारगेट जो बिजनेस है वो आपको मेल भेजेगा। इवन अगर आपका भी बिजनेस तो आप भी अपने कस्टमर को आप मेल के थ्रू उनको अपडेट देते रहेंगे, है ना। तो एक ये लॉस वाला पार्ट है। नेक्स्ट पॉइंट है this unsubscribe button is easy to find. इसमें सबसे बेस्ट बेनिफिट वो है यूज़र के लिए, बिजनेस की मैं बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर फिलहाल, मैं यहाँ यूज़र्स की बात कर रहा हूँ, राइट। देखिए अभी आपको कोई ईमेल आता है जिसको आप नहीं चाहते, मतलब कि भाई मेरे को इसका ईमेल नहीं चाहिए बार बार या रोज़ नहीं चाहिए, आप कितने बार उसको डिलीट करेंगे? आपके पास ऑप्शन है कि आप उसको स्पैम में डाल सकते हैं, वो ठीक है, एक्सेप्टेबल है। उससे भी बेस्ट एक ऑप्शन है कि आप जब मेल के सबसे नीचे जाते हैं तो वहाँ पे एक ऑप्शन रहता है अनसब्सक्राइब वाला ऑप्शन रहता है, बटन का रहता है।
है ना। तो अगर आपने अनसब्सक्राइब में क्लिक किया है एक बार, तो जो भी बिजनेस के पास आपका ईमेल होगा वो कितना भी आपको भेजे, लेकिन आपके पास वो चीज़ नहीं जाएगी। क्यों? क्योंकि आपने जो बिजनेस वाला ईमेल, जो भी किसी कंपनी का जो भी था, जिसके बारे में उन्होंने आपको पिच कर रहे हैं सर्विस या प्रोडक्ट के बारे में, जो भी होगा, उनको आपने वो सब्सक्राइब किया तो आपको उनका एक भी मेल उसके बाद से नहीं आएगा, अगर आपने उसको अनसब्सक्राइब किया है तो। लेकिन अगर आपका कस्टम मेल है तो उसमें ये चीज़ ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। ये सब कहाँ ऑप्शन कब मिलता है, जब आप कोई ईमेल का आप टूल यूज़ करते हो तभी आपको ये अनसब्सक्राइब का ऑप्शन मिलेगा। अगर कस्टम ईमेल है तो डेफिनेटली आपको वो चीज़ नहीं मिलेगी। तो आपके पास एक ही ऑप्शन है कि उसको स्पैम में डाल दीजिए, तो थोड़ा सा आप बच सकते हैं। सो आई होप आपको Email Marketing के Pros and Cons आपको समझ में आए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे कि एक बेस्ट Email Marketing कंटेंट कैसे लिखते हैं उसके बारे में। Thank you.